दिल्ली NCR में इतनी जबरदस्त बारिश हुई कि 78 साल का रिकॉर्ड टूड गया लेकिन इसी के साथ में बारिश के बाद में हालात से निपटने में सिस्टम पूरी तरह से फेल नजर आया और ये हाल तब है जब अभी तो बारिश शुरू हुई है और ऐसे में ये जो पीरे हैं वो निकल कर सामने आई है सी से जुड़ी पूरी रिपोर्ट आपको दिखाते हैं शुक्रवार को हुई मोंसून की पहली बारिश ने दिल्ली को पानी पानी कर दिया दिल्ली दर्या बन गई और लोग तेरते नजराई कहीं गाड़ी डूब रही थी कहीं घर कहीं लोग पानी की बूंद बूंद को तरस्ती दिल्ली में मोंसून की पहली बारिश है इतनी बरस गई कि राजधानी मुसीवतों का शहर बन गया सडके तालाब में तब्दील हो गई अंडर पास में पानी भरने से गाड़िया फस गई नशनल हाईवे तक पर पानी जमा हो गया बारिश इतनी हुई कि इसने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया जून में इतनी ज्यादा बारिश ने 88 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है जून के महीने में दिल्ली में 24 घंटों में अब तक की सबसे अधिक बारिश 28 जून 1936 को 235.5 mm दर्ज की गई थी इस बार शुक्रबार को हुई 228.1 mm बारिश रिकॉर्ड की गई है मौसम इभाग की माने तो ये अब तक का दूसरा सबसे बड़ा आकड़ा है दिल्ली में जून में आसतन बारिश 80.6 mm तक होती है लेकिन इस बार तीन गुना ज्यादा बारिश दर्ज की गई है पहले ही बारिश में दिल्ली डूब गई मतुरा रोड जलमग्न, प्रगती मैदान टरनल बंद, तिलक ब्रिज अंडर पास में पानी मिन्टो रोड अंडर पास में सैलाब, संसत भवन, शांती मार्ग, लोधी रोड, लुटियन जोन, नशनल मीडिया सेंटर पौश इलाका हो या कच्ची कॉलोनी, हर जगह पानी-पानी, दिल्ली ऐसी दिख रही थी, जैसे समंदर में शहर समाया हो पानी काफी हद तक कम हो गया है, तब जाके ये हाल है, जिस वक्त पानी जिस सब सुबह, जब ताबर तोड और मुस्राधार बारिश हो रही थी, उस वक्त यहां पानी का स्तर क्या रहा होगा सुरक्षा के मद्दे नजर इस पूरे टनल को बंद किया गया है, और कोशिश की जा रही है कि हैवी पंप सेट के जरीए जो की इस टनल में पहले से जब प्लैनिंग की गई थी, कभी इस तरीके की स्थिति आती है, कभी जल भराव की समस्या होती है, या तेज पानी आता है वसंत बिहार में एक निर्मानाधीन इमारत के गड़े में फसने से तीन मजदूरों की मौत हो गई, एक दिन बाद तीनों मजदूरों के शब को मलवे से निकाला गया, चश्मदीदों के मुताबिक दिवार गिरने से तीन मजदूर उसमें फस गए थे, इसके बाद बेसमे पानी लगता है लेकिन पिछले दस साल में आमागनी पार्टी से पूछिए क्या है आपने किसी नाले को क्लीन करके डी सिल्ट करके उसमें पानी के बहाव को बारिश के अंसार करने की कोशिस की जबाब मिलेगा नहीं मौनसून की पहली बारिश का आसर देश के टॉप अस्पतालों में गिने जाने वाले एमस पर भी पड़ा है देश भर से आने वाले मरीजों का इलाज करने वाला दिल्ली एमस खोद ही बीमार पड़ गया भारी बारिश के बाद दिल्ली एमस परिसर की लिफ्ट लॉबी में भी पानी भर गया वीडियो में आप देख सकते हैं कि एमस की लिफ्ट लॉबी में किस तरह से पानी भरा है इससे मरीजों को एक जगह से दूसरी जगह लाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा इतना ही नहीं तेज बारिश से एमस के कामकाज पर भी असर पड़ा भारी बारिश के बाद छटों से पानी लीक होने और एसी बंद होनी की वज़े से शुक्रबार को दिल्ली एमस में सभी ओपरेशन थियेटर बंद रहे एमस के एमर्जेंसी में ओपरेशन नहीं किये जा सके मरीजों को सबदर जंग या दूसरे सरकारी अस्पतालों में रेफर कर दिया गया दिल्ली में बारिश के बाद दिल को जखजोर देने वाला हास्ता हुआ नौर्थ इस्ट दिल्ली के नियू उस्मानपुर में दो बच्चों की बारिश के पानी में डूबने से मौत हो गई इन बच्चों की उम्र आठ और दस साल थी नियू उस्मान नगर के पा पानी पानी हो जाए इस जलभराव के मुद्य पर भी दाजनीती अपतेज है जलभराव की वज़े से प्रगती मैदान टरनल बंद करने के बाद बीजेपी ने वीडियो पोस्ट के जरिये निशाना साधा उधर कॉंग्रस नेता उधितराज ने भी बीजेपी पर हमला बोला और आम आदमी पार्टी को बारिश को लेकर एहतियात पर रतने की सलाह भी दी फिलहाल बारिश काल अभी शुरू ही हुआ है पहली बारिश में 88 साल का रिकॉड टूटा है अगर सिर्फ राजनीती ही होती रही तो अगली बारिश में भी डूबती दिल्ली की ऐसी ही तस्वीर दिखेगी इससे गुरेज नहीं किया जा सकता ब्योरो रिपोर्ट न्यूज एथी दिल्ली ही नहीं पूरे देश की काई शेहरों से परिशान करने वाली तस्वीरे देखने को मिल रही है कहीं सड़के डूबी हैं तो कहीं घर डूबे हुए हैं लेहाजा लोगों को भारी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है रिपोर्ट आपको दिखाते हैं बारिश और बार का विक्राल रोग शेहर शेहर सैलाब का कहर बार में बेबस जिन्दगी बेकाबू बार का प्रहार सड़कों पर वहा सैलाब मौनसून की शुरवात क्या होई हर जगे पानी का पहरा दिखाई देने लगा देश के कई शेहर जल मगन हो गए आशियाने ढहने लगे सड़के तालाप में दबदील होने लगी तो नदियों में उफान नजर आने लगा सड़कों पर आया सैलाब पीली भी यूपी पहली वारिश में सिर्फ दिल्ली का हाल बुरा नहीं दिखा बलकि यूपी के कई शेहरों का हाल बेहाल दिखा जहां पहली ही वारिश ने नगटपालिका के सारे दावों को ध्वस्त कर दिया सड़कों पर पानी इतना भर गया कि वहां मौजूद स्कूटर, मोटरसाइकल उसमें दूबे नजर आने लगे गनीमत थी कि कार के पहिए थोड़े बड़े होते हैं वरना कारें भी इस सैलाब में समाज आते हैं बारिश में डूब गया मोहला, संभल, यूपी अब आपको यूपी के एक और जिले की तस्वीर दिखाते हैं संभल के सदर इलाकी से आई इन तस्वीरों में पूरा मोहला जलमग ने दिखाई दिया अपने ही मोहले में एक जगा से दूसरी जगा जाने के लिए ट्रैक्टर और बैलकाडी का सहारा लेते लोग दिखे यही नहीं, मोहले के रास्तों पर इतना पानी भरा दिखाई दिया कि मोटर साइकल भी डूप गए, पानी वरसने का बेसबरी से इंतजार किया जा रहा था लेकिन जब इंद्र देवता महरबान हुए तो इतने महरबान हो गए कि पूरे मोहले को ही डुपा दिया लोगों के आश्याने के अंदर पानी भर गया अगर इस महले में पानी के निकासी की विवस्ता दुरूस्त होती तो शायद ये मनजर नजर नहीं आता दूप गयार दी एम म कांउफेस, हर दोई, यूपी बारिश से ना सिर्फ आम लोग बलकि खास लोगों पर भी मुसीबत आन पड़ी है यूपी के हरदोई से कुछ ऐसी ही तज़्वीरे आई है हरदोई में एक घंटे की बारिश से पूरा शहर जल्मक नहों गया हरदोई के टीम आफिस में भी बार का मंज़र नजर आने लगा तो वहीं साकारी अफसरों के गफ्तरों और घरों में बारिश का पानी घुज गया जिससे अफसरों के घरों में सामान तो भीगी गया घर में बैठने की जगत तक भी नहीं रही इस्तितियां बहुत खराब ही है इसका आवास है यह हमारे साहे के विंदा अमिसर का है जाब कैसे का आपनी निकलेगा यह जंदवी कैसे बाहर होगी अभी यह बार्टी से निकालने पड़ेगी और इसका कोई और चारा नहीं उफान पर है लहाजा कोट द्वार प्रशासन फुल आक्शन में है नदियों का ड्रून सर्वे कराया जा रहा है जिन इलाकों में जमीन कटने की आशंका है उन्हें चिन्हित किया जा रहा है ताकि बार के प्रहार के दोरान इन इलाकों में फोरन रेस्क्यू कराया जा सके देश भर में इस बार जहां गर्मी ने अपने सारे रिकॉर्ड तोड़े है उसी तरह से संभावनम चताई जा रही है कि बारेश भी इस साल पूरे देश में जबरदस्त होगी उतरप्रदेश, आजिस्थान, बिहार, मध्यप्रदेश और साथी दक्षुन भारत के कई शहरों में मौनसून ने दस्तक दे दी है और आने के साथ ही मौनसून रिकॉर्ड तोड़ रहा है मौसम विज्ञान विभाग का पूरवानमान है कि अगले तीन से चार दिन में मानसून पूरे भारत को अपने आगोस में ले लेगा और अपकी वार भारी और अतिभारी बारे सोने की पूरी संभावना है जिस तरह से आपने देखा पिछले तीन महीने पूरा भारत और उसमें उत्तर भारत बहुत ज़्यादा तपा और गर्मी हीट वीप के दिन भी बढ़े और इस तरह से क्लाइमेट चेंज का असर हमारे एसिया महादीप और उसमें भारत पर बहुत ज़्यादा प्रणने जा रहा है उसकी वज़े से एक्स्ट्रीम इवेंट्स होंगे बारिस होगी तो बहुत बारिस होगी और ऐसा माना जा रहा है कि जितने गर्मी ने अपने रिकॉर्ड्स को बीट किया वैसे ही मौनसून भी दस तक देगा और बारिश की वैसे भी तमाम रिकॉर्ड्स बीट करेंगे इस वक्ट न्यूस 18 टीम आप देख सकते हैं कि यह वैच्छाला है सरस्य विज्ञान विभा कि चेंज ऑफ कलेमेट के वैसे जिस तरह गर्मी ने तमाम अपने रिकॉर्ड्स को बीट किया तो वैसे ही बारिश भी अपने तमाम रिकॉर्ड्स को बीट करेंगे और आसा माना जा रहा है कि 3-4 जुलाई के आस-पास बारिश और तेज होगी और इसकी जो संख्या और हर्याना और पंजाब में भी जो बारिश है अपने एवरेज से और जादा होगी यानि आने वाले समय में मौनसून भी दस्तक देने जा रहा है और अपने तमाम रिकॉर्ड्स को भी बीट करेगा अपिर जलस आशीश पांडे के साथ अमित गंजू नीज़ एटीन कानपॉर उत्रखंड में मौनसून की दस्तक के बाद आज और कल के लिए तेज बारश का अलर्ट है आज के लिए यलो अलर्ट जबकि कल के लिए बारश का औरंज अलर्ट मौसम विभाग में चारी किया है देड़दून ने निताल हरिद्वार के साथ पहाड़ी जिलो में भी भारी बारश की संभावना चताई गई है शुक्रवार कुकुमाव के रास्ते से मौनसून की एंट्री हुई चमपावत के बनबसा में जोरदार बारश हुई बनबसा में कुल 71 mm बारश रिकॉर्ड की गई वहीं बारश का असर पूरे प्रदेश भर में देखा जा रहा है वहीं प्रसाशन का कहना है कि PWD सिचाई विभाग लगभग अपनी तयार्या कर चुके है आपदा की स्थिती के लिए NDRF, SDRF को जरूरी सावान उपलब्ध करा दिये गए है 39 जगे SDRF को तैनात क्या गया है तो 7 जगे NDRF की तैनाती की गई है हमारी तयारी सिर्फ ये कि किस तरह से हम इन्फर्मेशन लें और भेजें थोड़ा response में हमारा आप ज्यादा ध्यान रहेगा क्योंकि बारिश तो होगी अपने जगा हम flood के situation भी create होंगे कहीं थोड़े land slide भी होंगे तो उसके लिए हमें किस तरह से response करना है वो बहुत महब बहुत मत्पून है चमूली में हार्थी परवत के पास की सड़क के हाल खराब है पिशले साल बरसाद में सड़क का एक हिस्सा नदी में समा गया था जो ठीक नहीं क्या गया ऐसे में इस बार भी तेज बारिश से सड़क पर खत्राब बना हुआ है वहीं नैनिताल में आवागर के इलाके में पिशले साल लेंड्सलाइड हुआ था जिसके बाद यहीं ट्रीटमेंट का काम होना था जो पूरा नहीं हो पाया मौनसून के बारिश शुरू हो गई है और अब खत्राब बढ़ क्या है वहीं अल्मोडा के रानी धरा रोड में बारिश के कारण काई घरों में मलबा खुसकिया लोगों ने जैसे तैसे रात काटी फिर सुबा घरों से अपना मलबा साफ किया आज और कल देरादून, नैनिताल, बागिश्वर, चमोली, रुदर प्रयाग जिलो में भारी बारिश हो सकती है मौसम विभाग ने 30 जून से 3 जुलाई तक भारी बारिश का पुनर अनुमान जताया है जिसको लेकर सरकार समेट सभी विभाग अलर्ट मोड में आ गए है मौनर रिपोर्ट, निउस एठी हरिद्वार से खबर है जहाँ पर गंगा नदी में कई गाडियां बह गई हैं कई कार कागस की नाओ की तरहा अचानक गंगा नदी में बहने लगी हरिद्वार में दोपहर के बाद में बारिश हुई और आपको बता दे की कई ऐसे इलाके जहां पर काफी तेज बारिश के चलते पानी भर गया और साती जिससे की खड़खड़ी स्थित सूखी नदी में भी उफान आगया और सूखी नदी के पास में खड़ी गाडियां अचानक बहकर गंगा में पहुच गई और गंगा नदी में बहने लगी तस्कूरे आप देख सकते हैं जिसमें कार गंगा नदी में बह रही है पानी एक दम बाड़ आई उपर से कुछ लोग एक दो गाड़िया घटवाई वी लोगों आपर उत्री में बहुत तीज बारिस आई जिसे सारी एक साथ बहुत तीज बारिस आई लेकिन पास गाड़ी खमाब खड़ी थी मुझे पतर ही चला कब भी मुझे लोगों आप फोन हरद्वार में सीजन की पहली बारिस आपत लेकर आई है बरसाती नदी में अचानक पानी आजाने से वहाँ पास में खड़ी हुई कई गाड़ियां कागस की नाओ की तरह बह गई और सभी गाड़ियां बहती हुई हरकी पैड़ी की ओर चले गई ये पूरी जो घटना है ख चानक तेज बारिस आई दोपैर के वगग वहा खड़ी हुई सभी गाड़ियां कागस की नाओ की तरह बह गई गई और यहां पर देखा जा सकता हा झाँ ये यह जो दो घ değiş ready हुई हुई और एक तीसरी गाड़ी जो की थोडी दूरी पर आगे थसी हुई और जो लोग हैं जो गाड़ी के जो मालिक है या उनके साथ आए वे जो लोग है या इस्थानी लोगों की बेल यहाँ पर जमा है और इंतजार किया जा रहा है कि कैसे इन गाड़ीयों को यहाँ से बाहर निकाला जाएगा नियूज 18 पुल के शुक्ला हर्दुआर दैरदून में भी आज शाम खुब बारिश हुई अब बारिश से लोगों को राहा तो मिली है लेकिन काई इलाकों में जल भराव की दिक्कत भी हुई है तो काई जगा पर रोड धस गए हैं मौनसून की पहली ही बारिश में स्मार्ट सिटी की सड़के काई जगा पर धस गए बड़े बड़े गड़े हो गए और गाड़ियां की पस गए गाड़ियों को निकालने के लिए जेसिपी की मदद ली गई है ये तस्वीरे इंद्रा नगर की हैं जहाँ पर स्मार्ट सिटी के कामों के बात में सड़कों का क्या हाल है आप खुद देख सकते हैं अलदवानी में आज दुपहर के बाद पे जबरदस्त बारिश रिकॉर्ट की गई जिसके कारण लोगों का जंजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया मौनसून की दूसरी बारिश ने सरकारी इंतजामों की पोल खोल कर रख दिया और बरसात का जो पानी नालियों में बहाना था वे सड़कों पर ही बहता नजर आया यही नहीं कई नदी नाले भी उफान पर दिखे